नमस्कार दोस्तों, अक्खी मेनू में आपका स्वागत है। आज मैं Baingan ka bharta बनाने जा रहा हूँ। Baingan ka bharta नॉर्थ इंडिया में बड़े चाव के साथ खाया जाता है। आमतौर पर Baingan ka bharta बैंगन को oven या तंदूर में भून कर बनाया जाता है, लेकिन जो वर्किंग प्रोफेशनल्स और स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास समय के अभाव के साथ-साथ सुविधाओं की भी कमी होती है। आज मैं उनके लिए कम सुविधा और कम टाइम में Baingan ka bharta कैसे बनाया जाए बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने तीन फ्रेश बैंगन लिया हूँ और इसके डंठल को काटकर अलग कर दिया हूँ। तीन Baingan ka bharta चार लोगों के लिए काफ़ी होता है। अब इस बैंगन को कुकर में एक गिलास पानी डालकर उबलने के लिए मीडियम फ्लेम पर रख देंगे। दो से तीन सीटी आने पर गैस बंद कर कुकर को पाँच मिनट तक ठंडा होने देंगे। इस बीच हमारे पास टाइम है कि भरता को फ्राई करने के लिए सारे सामान तैयार कर लें। आप देख सकते हैं मैंने दो मीडियम टमाटर, एक प्याज, छः से आठ लहसुन की कलियां, दो हरी मिर्च और मसाले के रूप में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला लिया हूँ। प्याज और लहसुन को छीलकर सबको बारीक काट लेंगे। अब फ्राई पैन में डेढ़ चम्मच सरसों तेल गर्म कर मिर्च और लहसुन का तड़का लगाएंगे। फिर कटे हुए प्याज और टमाटर को डालकर रेडिश ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इस बीच हमारे पास टाइम है कि बॉयल्ड बैंगन को कुकर से निकालकर छिलका उतार लें और चेक कर लें कि इसके अंदर कीड़े वगैरह तो नहीं है। आप देख सकते हैं बॉयल्ड बैंगन बिल्कुल सही है। तीन से चार मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं प्याज रेडिश ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मसाले और नमक मिलाकर एक मिनट तक फ्राई करेंगे। फिर इसमें बॉयल्ड बैंगन को मिलाकर हल्का जलने का स्मोक आने तक फ्राई करेंगे। करीब आठ मिनट हो चुका है। अब Baingan ka bharta बनकर तैयार हो चुका है। इसे रोटी, चावल और लिट्टी के साथ खाया जा सकता है। भरता में आप चाहें तो ग्रीन कोरिएंडर लीफ और ब्लैक पेपर पाउडर मिला सकते हैं। नमक अपने टेस्ट के अनुसार रख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सबको पसंद आई होगी।